नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम एक काफी महत्वपून टॉपिक के उपर चर्चा करने जा रहे हैं जो वर्तमान में कई स्टुडेंट्स और केंडिडेट के मन में चल रहा है कि किसकी तैयारी करें जैसा कि आप लोगों को पता है कि वर्तमान में कई वेकेंसी निकाली जा चुकी हैं जैसे कि यदि हम बात करें कि स्कूल व्याख्याता या फिर हम यूँ कह लें फर्स्ट ग्रेड इसके अलावा वरिष्ट अध्यापक सेकेंड ग्रेड रीट जिसे हम कह सकते हैं अध्यापक पात्रता परिक्षा यदि अगर हम बात करें इसके अलावा कौन कौन सी वेकेंसी हैं तो प्रमुक्रूप से प्रियोक्षाला सहायक लेब असिस्टेंट और कौन सी वेकेंसी आने वाली हैं तो अगले कुछ महिनों में आने वाली वेकेंसी हैं आरे एस दोजार बाइस और असिस्टेंट प्रोफेसर जिसे हम कह सकते हैं तो ये दो वेकेंसी आने वाली हैं और ये वेकेंसी आ चुकी है इन सभी वेकेंसी को लेकर इस्टुडेंट के मन में एक सवाल है और कई बार स्टुडेंट और केंडिडेट मुझसे ये पूछते हैं कि सर किसकी तयारी करें इसके बारे में आपको कई लोग मिल जाएंगे सला देने वाले मैं आपको इसे अपने अनुभव जो मेरे अनुभव हैं उनके माध्यम से आपको समझाने का प्रियास करूँगा जिससे आप अपने जीवन का ये महत्वपून डिसीजन ले सके कि आपको किसकी तयारी करनी चाहिए एक बार इस वीडियो को अंत तक देखें और फिर आप इस इस्तिती में आ जाएंगे आप ये डिसीजन ले पाएंगे कि हमें किस परिक्षा की तयारी करनी चाहिए देखिए जिन कैंडिडेट्स ने बीड कर रखी है वह इन तीनों वेकेंसीज को दिमाग में रख कर तयारी करते हैं जो भी बीड कर रखी है वो क्या सोचते हैं कि फर्स्ट ग्रेड, सेकिंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड टीचर की तयारी क्या कर ले हम कर ले और जो आरेस की तयारी कर रहे हैं वो आरेस के लिए जाते हैं और Assistant Professor में आपके जो Net Qualify Candidates आ जाते हैं वो आ जाते हैं तो इन दो के प्रती जो Candidates से उनकी संख्या क्या होती है थोड़ी कम होती है लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देखिए आपको लगबग 60,000 पद दिखाई देते हैं कितने पद दिखाई देते हैं लगबग 60,000 पद दिखाई देते हैं यहाँ पर आपको लगबग 6000 पद जो अलग-अलग सब्जेक्ट में है वो दिखाई देते हैं और यहां पर आपको लगबग 5000 पदों के लिए 1st ग्रेड की वेकेंसी दिखेंगी और अगर हम सब्जेक्ट वाइस बात करें तो लगबग 793 यह किस विशे में है भुगोल में है और लगबग इतिहास में भी 800 यह इससे थोड़ा आगे पीछे हो सकते हैं इतने ही पदों के लिए वेकेंसी निकाल रखी है तो अब हमारे दिमाग में सवाल आता है कि हमें किस की तयारी करनी चाहिए कई बार केंडिडेट यह सोचते हैं कि अरे हम तीनों की तयारी एक साथ कर ले क्या पता किसी में तो हो ही जाएगा एक सवाल दिमाग में यह आता है दूसरा सवाल यह आता है कि रीट इसमें साथ हजार पद हैं हमें इसकी तयारी करनी चाहिए सेकंड चीज आपके दिमाग में यह आती है कि सेकंड ग्रेड में ज़्यादा चांस है जैसे अगर हम सामाजिक विज्ञान की बात करें तो लगबग सोला सो के आसपास पद है तो हमें सेकंड ग्रेड की तयारी करनी चीए फर्स्ट ग्रेड में तो पदों की संख्या कम है तो क्या पता हमारा सेलक्शन हो या ना हो तो आप इन सब के बारे में सोचने से पहले केवल एक चीज दिमाग में रखिए कि चाहे यहां पर कितने भी पद हो आपको सेलक्शन के लिए केवल एक पद चाहिए आप कितने पदों पे सलेक्शन हो सकते हैं केवल एक सीट और एक पद पर आप सलेक्शन हो सकते हैं बाकी सारे पद किसी और के हैं तो आप अपने दिमाग में से ये खयाल तो निकाल दीजिए कि पदों की संख्या कितनी है अब हम दूसरी बात करें कि REIT की यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो पिछली अभी भरती हुई थी जो रद दो गई थी वहाँ पर कुल आए फॉर्मों की बात करें तो लगबग 16 लाख अब्यर्थियों ने REIT परिक्षा में भाग लिया था या फिर यूँ कह सकते हैं कि 16 लाख अब्यर्थियों ने REIT परिक्षा के फारम भरे थे अगर हम 2nd grade की बात करें तो यहाँ पर फोर्म भरने वाले candidates की संख्या क्या हो जाती है कम हो जाती है और यदि हम 1st grade की बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाती है फोर्म भरने वाले candidates की संख्या तो आपको आपकी योग्यता का पूरा का पूरा ध्यान है कि क्या मैं अध्यापक पातरता परिक्षा रीट में सलेक्ट हो सकता हूं क्या मैं सेकंड ग्रेड में सलेक्ट हो सकता हूं क्या मैं फर्स्ट ग्रेड में सलेक्ट हो सकता हूं कोई भी एक वेकंसी वेकंसी से तात पर तो आप 3rd grade teacher या फिर read की chain कर लिजिए, या फिर आप 2nd grade की chain कर लिजिए, या फिर आप 1st grade की chain कर लिजिए, जो भी आपकी योग्यता है जिसमें भी आप सक्षा में, जिसमें भी आपका confidence है, जिसमें भी आपको पूरा विश्वास है कि ये तो मैं बन ही जाऊंगा, उस एक क का चैन कर लीजिए और उसके पीछे अपने पूरे के पूरे प्रियास लगा दीजिए ध्यान रखिए जिस दिन हमारा रिजल्ट आए जिस दिन हमारा रिजल्ट आए मान लीजिए उस दिन आपका सेलक्शन नहीं होता है तो आपके दिमाग में ये ख्याल नहीं आना चाहिए कि मैं ये कर लेता तो ये हो जाता अर्थार्थ मैं इस किताब को पढ़ लेता तो मेरा सलेक्शन हो जाता मैं इस कोचिंग में पढ़ लेता तो मेरा सलेक्शन हो जाता मैं इतना और पढ़ लेता तो मेरा सलेक्शन हो जाता मैं ये notes ले लेता तो मेरा selection हो जाता ये समय आपके पास अभी है आपको जिस coaching में पढ़ना है आप अभी पढ़िये आपको जिस किताब को पढ़ना है आप अभी पढ़िये आपको दिन में पढ़ना है आप दिन में पढ़िये आपको रात में पढ़ना है आपको रात में पढ़िये आपके दिमाग में ये कभी नहीं आना चीए कि मैं ये कर लेता तो मेरा सेलक्शन हो जाता आपको जो करना है वो करने का समय आपके पास अभी है ये चैन करने के बाद आप किसी में भी चाहे वो स्कूल ग्रेट जो भी हो जिसमें आपको पूरा confidence है कि मैं एक पद ले लूगा उसके पीछे आप तयारी करके लग जाईए अब मैं बात करूं कि मेरे खुद के अनुभव की तो देखिए मेरा जो अपने school grade first है उसमें 2015 वाली जो भरती आई थी उसमें selection हुआ था 137 वी rank पर अब मेरा 2016 में वर्ष 2016 में अप्रेल माह में अप्रेल माह में क्या थी आर ए एस मैंस जो 2013 वाली आरेस थी उसकी मुख्य परिक्षय कहब थी अप्रेल माह में थी ठीक है इसी माह की 24 अप्रेल को कोलेज वैक्षाता का जीके का पेपर हुआ था आप आर्पेसी की साइट्स पर जाके देख सकते हैं पुराने पेपर हैं वहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि किस किस तारिक को कौन सी परिक्षा हुई थी ठीक है यही पर जून के अंतिन सप्ता है प्लस जुलाई के प्रथम सप्ता है में कोलेज लेक्षरर के सब्जेक्ट के पेपर थे और जुलाई 2016 में स्कूल व्याख्याता की परिक्षा थी जिसमें 17 जुलाई को तो जीके का पेपर था और 21 जुलाई को जियोग्रोफी का पेपर था अब यहाँ पर देखिए मैं मेरी इस्तति आपको बता रहा हूं कि उस समय 2007 से लेके 2014-15 तक मैंने RAS की तयारी की जब मैंने graduation कंप्लीट की तो मेरा एक ही खुआब था कि मुझे RAS के लिए जाना है 2010 वाली परिक्षा में मैंने men's लिखा 2012 वाली vacancy में मैं interview तक महुँचा और 2013 की मैं pre clear करके था और men's की परिक्षा मेरे सामने थी मेरा जो जीवन का एक खुआब था वो सामने था RAS men's 2013 ठीक है college वैख्या था चूंकि मैं net selected था और आप जानते हैं कि हर पिता का एक स्वपन होता है कि उसका बेटा ये करे वैसे ही मेरे पिता ने मेरे लिए एक स्वपन देखा था कि मेरा बेटा college lecturer बने यहां पर पिता जी के खुआब थे और यहां पर क्या था समाजिक दबाव आप एक चीज समझ सकते हैं कि जैसे जैसे हमारी एक उम्र बढ़ती जाती है वैसे हमारे उपर नोकरी लगने का एक दबाव सा बढ़ता जाता है आज के जमाने में केवल आपका जो intelligence है या आप कितने intelligent हैं इसका आकलन जो समाज हो कैसे करता है कि क्या आप सरकारी नोकरी में हैं यदी आप नोकरी लग गए इसका मतलब है आप intelligent हैं यदी आप नोकरी नहीं लगे तो हमारे ही पडोसी हमारे ही परिवार वाले कह देते कि अरे ये तो पढ़ता ही नहीं था तो यहाँ पर क्या था कि मेरी एज लगबग 30-32 साल हो गई थी तो यह मेरे उपर खुद के उपर दबाओ था कि यदि अब नोकरी नहीं लगे तो फिर नोकरी कब लगेंगे तो मुझे यहाँ पर चैन करना था खुद की योग्यता के आदार पर कि क्या मैं अपने खुआब के पिछे जाओं क्या मैं अपने पिताजी के खुआब के पिछे जाओं या फिर मुझे इन में से नोकरी लगना है तो मैंने मेरी योग्यता का आकलन किया तो मैं इस अनुभवों पे पहुँचा कि RAS मेंस मेरे लिए सबसे कठीन होगी इसमें कोई शोरिटी नहीं है कि मैं उस वर्ष RAS बन ही जाओंगा तो यहाँ पर मैंने RAS मेंस को छोड़ा हाँ अप्रेल माहा में जो परिक्षा हुई थी मुखे परिक्षा में उसमें शामिल नहीं हुआ एक बहुत कठोड निन्ने था जो मैंने लिया आप विश्वास नहीं करेंगे कि मैं रोज रात को पढ़ने बैठता और जैसे ही रात के दो तीन बज़ते मैंने वर्ल्ड तब ही मेरा औरेस में सेलेक्षन नहीं हुआ तो इस थोड़ी सी पढ़ाई से मेरा क्या सेलेक्षन हो जाएगा तो मैंने वहाँ पर उसको छोड़ा कोलेज वैख्याता में केवल सो पद थे तो मैंने यहाँ पर भी चांसे कम थे तो मैंने इसको भी छोड़ा लेकिन मुझे यह पूरा विश्वास था कि मैं स्कूल वैख्यातो बन ही जाऊंगा तो मैंने अपना देखे जीवन का सबसे कठोर निन्ने लिया कि इन दो एक्जाम्स को छोड़के मैं केवल स्कूल वैख्याता के पीछे गया क्यों क्योंकि मुझे ये विश्वास था कि मैं स्कूल लेक्चरर तो बन ही जाऊंगा क्यों क्योंकि मेरा सब्जेक्ट अच्छा था और मैंने काफी मेहनत की थी तो जब आपका सब्जेक्ट पे कमांड होती है और आप महनत करते हैं तो आपका सलेक्शन कंफर्म होई जाता है तो यही चीज मैं आपको बोल रहा हूं कि लोगों की बातों में ना आएं कि इसकी तैयारी कर लो क्योंकि आपको कई लोग मिल जाएंगे अरे पढ़ो तुम तो अगर तुम तैयारी करोगे तो सब में सलेक्शन हो जाएगा यह होता था 20-25 साल पहले तक वरतमान में प्रतियोगिता और प्रतिस परदा इतनी ज्यादा है कि आप जिस एक्जाम की तैयारी करेंगे आप वही बनेंगे आपको बड़े बुजुर्गे यह कहते हुए मिल जाएंगे कि अरे आरे आरेस की तैयारी करो कॉंस्टेबल तो बन ही जाओगे आज के जमाने में जो आरेस की तैयारी करेगा वो आरेस बनेगा जो कॉंस्टेबल की तैयारी करेगा वो constable बनेगा ये कभी नहीं होता कि RS की तयारी करने वाला constable बन जाए वही चीज यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप school lecturer की तयारी करेंगे तो आप school lecturer बनेगे आप second grade की तयारी करेंगे तो आप second grade बनेगे और अगर आप read की तयारी करेंगे तो आप read के जो third grade के teacher है हमारे वो बनेंगे तो ये decision आपको लेना है ये कोई नहीं बता सकता आपको की आप क्या करें अपनी योग्यता को पहचाने की किस भरती में मैं पूरा का पूरा महनत करके अपनी एक post को secure कर लूँआ देखिए महनत आपको करनी है जवाब आपको देना है यहां कोई आपके साथ नहीं आएगा कि अरे तुने ये क्या किया अपने उपर विश्वास रखिए आराम से सोचिए कि कि किस की तयारी करूं ऐसा नहीं है कि आप school lecturer की तयारी कर रहें तो आप lab assistant geography के बन जाएंगे नहीं उसका syllabus सेकंड ग्रेड में यदि हम SS की बात करें तो आपको यहां पर आठ मुख्य सब्जेक्ट पढ़ने पढ़ रहे हैं इतिहास, भूगोल, राजनीती, विग्यान, लोग, प्रशाशन, समाज, शास्त्र, अर्थ, शास्त्र, दर्शन, शास्त्र ये आठ सब्जेक्ट आपको प का पेपर है, उसका सलेबस अलग है, तो ये धार ना मन में से निकाल दीजिए, कि मैं इसकी तयारी करूँगा, तो मेरा इसमें सलेक्शन हो जाएगा, नहीं, जिसकी तयारी आप करेंगे, आपका सलेक्शन उसमें होगा, चाहे आप किसी की भी तयारी करें, अगर आपको ल रगता है कि मैं school lecturer बन सकता हूं तो उसके पिछे जाए जिसके भी पिछे जाएं खुद की योगता का आकलन करें और उसके पिछे जाएं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको इस नेर्णे को लेने में साहता करेगे कि आपको किसकी तयारी करनी है अगले वीडियो में किसी और टोपिक पर आपसे चर्चा करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद.